Hello coders, welcome back. इस वीडियो में हम JavaScript data types के बारे में डिस्कस करेंगे। हमने प्रीवियस टॉपिक्स में वेरिएबल्स, कंसोल लॉग, इन पे वीडियोस क्रिएट कर दिए, आप चैनल पे जाके चेकआउट कर लीजिए। इस वीडियो, ये वीडियो ट्यूटोरियल के आगे की कंटिन्यूशन में मैंने डाला है, ठीक है। इसमें हम लोग Data types के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। JavaScript में डेटा टाइप क्या होता है। ओके, लास्ट वीडियो में हमने वेरिएबल्स बनाए थे, है ना। मैंने आपको एग्जांपल्स क्रिएट करके दिखाया था, लाइक कि वेरिएबल्स कैसे बनाते हैं। इस तरीके से मैंने आपको दिखाया था कि मान लो मुझे कोई वैल्यू स्टोर करनी है, मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ, लेट ए इक्वल्स टू थर्टी। मैंने थर्टी असाइन कर दिया वैल्यू ए को, ठीक है। तो अभी JavaScript क्या करता है, डायनेमिकली इसको आइडेंटिफाई कर देता है कि थर्टी एक नंबर है जिसको मैं वेरिएबल में स्टोर करना चाहता हूँ। ओके, और वो डायनेमिकली आइडेंटिफाई करके इंटरनली समझ जाता है कि ये नंबर वैल्यू है, इसका डेटा टाइप नंबर है, है ना। और वो क्या कर लेता है, इसको स्टोर कर लेता है। सेम अगर मैं इसको कमेंट आउट कर दूं एंड uh, मैं क्या करूं, ए को वैल्यू दे दूं डबल कोट के बीच में कुछ भी, है ना। लाइक मैंने एज अ स्ट्रिंग वैल्यू ले ली हेलो करके, इस तरीके से। मैंने यहाँ तो इसे वेरिएबल को बताया नहीं है कि ये स्ट्रिंग है, है ना। जैसे कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में हमें बताना पड़ता है, आपने देखा होगा। इसमें मैंने इसे नहीं बताया है, बट ये क्या करता है JavaScript डायनेमिकली इसको भी आइडेंटिफाई कर लिया इसने कि ये स्ट्रिंग वैल्यू स्टोर करना चाहता है, इसका डेटा टाइप स्ट्रिंग है, है ना। तो इस तरीके से JavaScript जो होता है वो डायनामिकली टाइप्ड लैंग्वेज है। ये डायनामिकली चीजों को अंडरस्टैंड कर लेता है, डेटा मतलब वो समझ जाता है इसका टाइप क्या है और उसे स्टोर कर लेता है। हमें खुद से बताने की, डिफाइन करने की जरूरत नहीं होती कि इंटीजर है, फ्लोट है, स्ट्रिंग है कि एरे है, है ना। इस तरीके से JavaScript होता है। ओके, अब इसके टाइप्स के बारे में हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले JavaScript के टू टाइप्स होते हैं, primitive data type and non primitive data type. JavaScript में जो डेटा टाइप होता है टू टाइप का होता है, प्रिमिटिव डेटा टाइप और नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप। तो जो प्रिमिटिव डेटा टाइप होता है उसमें क्या क्या आ जाता है आपका, number, string, boolean, undefined, null, big int and symbol. Okay, तो जो प्रिमिटिव डेटा टाइप होता है क्या होता है, ये ये आपका बेस डेटा टाइप है। JavaScript का जो बेस डेटा टाइप है ये प्रिमिटिव डेटा टाइप है, ठीक है। इसकी वैल्यू फिक्स्ड होती है और ये क्या है आपका, इसका मेमोरी एलोकेशन स्टैक में होता है। इतना आप जान लीजिए, बाकी आप यूज करेंगे ना तो इसके बारे में आपको ज्यादा समझ में आएगा। मतलब आप अगर डेफिनेशन की ओर जाएंगे तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है कि प्रिमिटिव नॉन प्रिमिटिव क्या है। तो हम लोग क्या होगा, सीधा यूज केस देखते हैं हम लोग, तो ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। ओके, तो सबसे पहला टाइप है प्रिमिटिव का नंबर, ठीक है। नंबर हमने देखा।
अभी देखा मैं हमने नंबर, इसको चलिए यूज करके देखते हैं किस तरीके से, मतलब नंबर को कैसे स्टोर करता है, इस तरीके से हम लोग थोड़ा समझते हैं इसको। ठीक है, मैं आपको एडिटर पे अपने समझाता हूँ इस चीज को। एक काम करते हैं, मैं यहाँ से इसको निकाल देता हूँ। ठीक है, मैंने इंडेक्स फाइल बनाई हुई है यहाँ पे, लास्ट वीडियो आपने देखा था। ठीक है, यहाँ पे वेरिएबल डॉट जे एस का फाइल मैंने कनेक्ट किया हुआ है। वेरिएबल डॉट जे एस फाइल में ही मैं आपको बता रहा हूँ आगे की चीजें। ठीक है, चलिए मैं एक काम करता हूँ, एक वेरिएबल डिफाइन करता हूँ, लेट a इक्वल्स टू थर्टी। मैंने मुझे मैंने एक नंबर दे दिया, असाइन कर दिया वेरिएबल को थर्टी करके। ठीक है, अभी मुझे देखना है कि इसका डेटा टाइप क्या है, क्योंकि हम लोग अभी डेटा हमने डिस्कस किया या हमने जाना कि डायनेमिकली JavaScript क्या करता है, डेटा टाइप को आइडेंटिफाई कर लेता है, बट एक्चुअल में क्या हो, कैसे हो रहा है वो भी जानना जरूरी है ना। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कंसोल लॉग कराते हैं इसको। ठीक है, कंसोल लॉग कराते हैं इसको। एक टाइप ऑफ ऑपरेटर होता है JavaScript का, उसका यूज करते हैं। टाइप ऑफ ए मतलब वो क्या करेगा, जो वेरिएबल है उसका टाइप आपको कंसोल में बता देगा, क्योंकि कंसोल लॉग लिख रहे हैं हम लोग, तो टाइप ऑफ ऑपरेटर क्या करता है, उसका टाइप बता देता है। तो अगर हम लोग इसको सेव कर दें और मेरा लाइव सर्वर ऑन है, ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, इसका कंसोल ओपन कर लेता हूँ इंस्पेक्ट करके। यहाँ देखते हैं, ये मेरा कंसोल आ गया, इसको मैं थोड़ा सा सेट कर लेता हूँ इस तरीके से। ठीक है, यहाँ पे मैं कंसोल टैब पे जाता हूँ, ये देखिए ये क्या बोल रहा है, जो टाइप ऑफ ए है वो नंबर है। इसने बता दिया आपको नंबर है। इसका मतलब क्या है, डायनामिकली इसने आइडेंटिफाई कर लिया कि थर्टी क्या है, नंबर है। ठीक है, तो हमारा पहला डेटा टाइप क्या हो गया, नंबर। सेकंड क्या होता है हमारा, स्ट्रिंग। स्ट्रिंग कोई से भी ऐसे टेक्स्ट या कैरेक्टर्स जिसे हम डबल कोट के बीच में लिखते हैं ना, वो स्ट्रिंग कहलाता है। ठीक है, यहाँ पे अपन लोग देख लेते हैं स्ट्रिंग के बारे में। इस तरीके से मैं थोड़ा टाइप कर देता हूँ तो आपको समझने में इजी होगा। इसको मैं यहाँ पे कर देता हूँ नंबर, इस तरीके से। ओके, चलिए, let b is equal to स्ट्रिंग कैसे लिखते हैं मैंने आपको बताया, डबल कोट के बीच में लिखते हैं। कोई भी टेक्स्ट या कैरेक्टर जो डबल कोट या सिंगल कोट के बीच में लिखा हुआ है वो क्या हो जाएगा आपका, स्ट्रिंग हो जाएगा। यहां मैं लिख देता हूं, चलिए हेलो, ठीक है। मैंने क्या किया, वेरिएबल बी में हेलो स्ट्रिंग मैंने स्टोर किया, पर मैंने यहाँ बताया नहीं है वेरिएबल को ये स्ट्रिंग है कि नंबर है, बट क्या है इसके JavaScript के डायनेमिक टाइप्ड लैंग्वेज होने की वजह से ये इसको आइडेंटिफाई कर लेगा, है ना। तो हम लोग कंसोल लॉग करके चेक करते हैं। यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ कि JavaScript इसको एज ए स्ट्रिंग सेव कर रहा है, किस तरीके से सेव कर रहा है। तो टाइप ऑफ ऑपरेटर का मैं यूज करता हूँ, लेट बी लिया है तो मैंने टाइप ऑफ बी करके चेक कर लेता हूँ। देखिए कंसोल पे ये क्या दिखा रहा है मुझे, ये स्ट्रिंग दिखा रहा है, है ना। तो इससे आपको क्लियर हो गया कि ये स्ट्रिंग डेटा टाइप है, है ना। थर्ड जो होता है डेटा टाइप हमारा वो होता है बुलियन। बुलियन भी एक प्रिमिटिव डेटा टाइप है। तो बुलियन की वैल्यू क्या होती है, या तो ये ट्रू होगा या तो ये फॉल्स होगा। ये दो ही वैल्यू स्टोर करता है, ट्रू और फॉल्स। ओके, इन दो वैल्यू के अलावा कोई सा भी वैल्यू ये स्टोर नहीं करता। लेट c इक्वल्स टू, मैं क्या स्टोर कर सकता हूं बुलियन में, ट्रू और फॉल्स। ठीक है, मैं ट्रू स्टोर कर लेता हूं। सी को वैल्यू दे दिया मैंने, असाइन कर दी ट्रू की। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, कंसोल लॉग करके चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये बता दिया, इसने डायनामिकली आइडेंटिफाई कर दिया कि ये बुलियन है। ओके, तो बुलियन में क्या होता है, दो ही वैल्यू आप स्टोर कर सकते हैं, ट्रू और फॉल्स। नेक्स्ट है हमारा अनडिफाइंड। अगर हम लोग किसी वेरिएबल को, मान लो मैं एक वेरिएबल लेता हूं, डी एक वेरिएबल है, ठीक है, मैं वेरिएबल को इनिशियलाइज बस कर देता हूं, है ना, डिक्लेयर कर देता हूं बस, उसको वैल्यू वैल्यू असाइन नहीं करता। ठीक है, इस तरीके से मैंने क्या किया, सिर्फ इसको डिक्लेयर किया है, वैल्यू असाइन नहीं किया है। ठीक है, और अगर मैं इसको कंसोल लॉग करके देखूं इस तरीके से, तो मुझे क्या आएगा, अनडिफाइंड। मीन्स हमारा जो अनडिफाइंड डेटा टाइप है वो ये बताता है कि आपने वैल्यू तो डिक्लेयर कर दी है बट आपने उसे असाइन नहीं किया है, है ना। तो ये होता है हमारा अनडिफाइंड डेटा टाइप। Okay, next है हमारा नल।
जो नल डेटा टाइप है इसका यूज कब करते हैं हम लोग, जब हम लोग को ना फोर्सफुली बताना होता है कि इसकी वैल्यू नल है, इसमें कुछ भी सेव नहीं है, और इसमें हम लोग हमेशा नल स्टोर करते हैं, ठीक है। इसमें सिर्फ नल स्टोर होता है और हम लोग इसका यूज कब करते हैं, जब हम लोगों को प्रोग्राम को बताना है कि हमने यहाँ पे नल वैल्यू स्टोर किया हुआ है, नल के अलावा कोई स्टोर नहीं, मतलब वो कंडीशन चेक करने के लिए हम लोग इसका यूज करते हैं। आगे आप कोड्स में देखेंगे, बट आपको लिखते कैसे वो मैं आपको बता देता हूँ, आगे के वीडियोस में मैं इसके बारे में थोड़ा डिटेल बताऊंगा, है ना। तो जो नल है हमारा वो कैसे हम लोग बताते हैं, लेट ई इक्वल टू, हम लोग नल कैसे स्टोर करते हैं, इस तरीके से, इस तरीके से। मैंने क्या किया, ई को वैल्यू दे दी नल की, ठीक है। और मैं अगर इसका डेटा टाइप चेक करूं यहां से ई का, हाँ, और ये क्या होता है, जो वैल्यू रिटर्न करता है वो ऑब्जेक्ट रिटर्न करता है, जो इसका टाइप ऑफ ऑपरेटर आपको ऑब्जेक्ट बताएगा, ब-, क्योंकि वो bogus value, null bogus value return करता है, इसलिए आपको ये ऑब्जेक्ट बताता है। यहाँ देखिए, यहाँ पे क्या, यहाँ पे आपको नल नहीं बता रहा है, ये ऑब्जेक्ट बता रहा है। क्यों? क्योंकि ये बोगस वैल्यू रिटर्न करता है नल, ठीक है। तो नल का यूज हम लोग कब करते हैं, जब हम लोग को फोर्सफुली प्रोग्राम में बताना होता है कि वैल्यू नल है, ओके। तो इस तरीके से हमारे मेन जो प्रिमिटिव Data Types हैं वो कवर हो गए, ठीक है, जो मोस्टली यूज होते हैं। नेक्स्ट है हमारा बिग इंट। बिग इंट क्या होता है कि JavaScript की एक मैक्सिमम लिमिट है इंटीजर को प्रॉपरली रिप्रेजेंट करने की। जो इंटीजर वैल्यू का जो उसका मैक्सिमम लिमिट है JavaScript का वो है two raise to power fifty three minus one, okay. तो इस वैल्यू से अगर कोई ग्रेटर वैल्यू है तो उन वैल्यूज को यूज करने के लिए, उन वैल्यूज को रिप्रेजेंट करने के लिए हम बिग इंट का यूज करते हैं, ठीक है। बिग इंट ई एस टेन में इंट्रोड्यूस हुआ है, ठीक है। और इसका यूज किस तरीके से करते हैं वो देखते हैं हम लोग। यहाँ पे मैं बिग इंट लिख देता हूं इस तरीके से, ठीक है। बिग इंट क्या होता है कि JavaScript का प्री, क्या बोल सकते हैं, JavaScript में बिल्ट इन ऑब्जेक्ट होता है बिग इंट, जिसका यूज करके हम लोग उस तरीके के इंटीजर को रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर मैं लेट से let f is equals to बिग इंट, अगर मुझे कोई नंबर है उसको यहाँ पे दिखाना है, ठीक है, तो वो नंबर क्या हो सकता है, मैं मान लो कोई सा भी नंबर लेता हूँ, लाइक कोई बहुत बड़ा इंटीजर लेता हूँ, है ना, जिसकी वैल्यू इस तरीके से, और मैं क्या करता हूँ सेव कर देता हूँ। और अगर हम लोग इसका टाइप ऑफ ऑपरेटर यूज करके इसका टाइप देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पे बिग इंट दिखा रहा है ये, है ना। और अगर मैं सेम इसको एफ को बस प्रिंट कराऊं तो बताइए क्या प्रिंट होगा। ये देखिए यहाँ पे सेम नंबर के लास्ट में इसने एन ऐड कर दिया बिग इंट ने, तो ये उन उन नंबर्स को रिप्रेजेंट करता है जो मैंने आपको बताया two raise to power fifty three minus one से ग्रेटर। नेक्स्ट होता है जो सिंबल। सिंबल हमारा ई एस सिक्स में इंट्रोड्यूस हुआ है JavaScript में। ये भी एक प्रिमिटिव डेटा टाइप है। इसका काम क्या होता है कि ये यूनिक यूनिक वैल्यू प्रोड्यूस करने के काम आता है। मतलब अगर हमको इम्यूटेबल एंड यूनिक वैल्यूज दिखानी है, यूज करनी है, तो हम लोग क्या करते हैं, सिंबल का यूज करते हैं। इसका यूज बहुत सारे यूज, इसके यूज केसेस बहुत सारे हैं। लाइक आप ऑब्जेक्ट में एक की बना रहे हैं, यूनिक की, तो भी इसका यूज होता है। वेरिएबल लेता हूं मैं लेट, ठीक है, यहाँ पे आप मैंने सिंबल लिख दिया, मुझे एक सिंबल लेना है हेलो, ठीक है, और मैं इसको सेव कर देता हूँ। एंड uh, मैं इसका टाइप ऑफ ऑपरेटर से चेक करता हूँ कि टाइप क्या है, तो यहाँ क्या दिखेगा मुझे, यहाँ देखिए आप सिंबल दिख रहा है क्योंकि इसका टाइप सिंबल है। ओके, तो ये क्या होता है कि ये यूनिक हो जाता है। जैसे मैंने हेलो वर्ड का सिंबल क्रिएट किया है तो एक यूनिक वैल्यू हो गई। मींस अगर मैं सेम एक और सिंबल क्रिएट करूं, like let h is equal to symbol hello, उसको भी मैंने हेलो वर्ड ही देता हूं सिंबल को, ठीक है। और अगर मैं इसको कंपेयर करूं इस तरीके से। तो क्या वैल्यू आएगा बताइए। दोनों तो सेम, दोनों को मैंने सेम वैल्यू दिया हुआ है, है ना, हेलो हेलो। अब बताइए क्या आएगा। ओके, तो यहाँ मैं जी को एस से कंपेयर करता हूँ सिंबल में, तो क्या आ रहा है मुझे यहाँ पे फॉल्स। फॉल्स क्यों आ रहा है? क्योंकि सिंबल क्या होता है, यूनिक वैल्यू रिटर्न करता है। तो अगर हम लोग सेम टेक्स्ट को एज अ सिंबल ले रहे हैं, लाइक यहाँ मैंने हेलो लिया है दोनों बार, है ना, जी और एच में मैंने स्टोर किया है, बट दोनों केसेस में वो क्या कर रहा है, मुझे दो अलग अलग यूनिक वैल्यू रिटर्न कर रहा है, है ना। तो इन इस तरह के केसेस में सिंबल यूज होता है। ओके, इसको भी डिटेल में आगे हम लोग देखेंगे। जैसे मैंने आपको एक लिखने का पैटर्न बताया किस तरीके से हम लोग सिंबल को लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नॉन प्रिमिटिव Data Types. अभी हमने क्या देख लिया, सारा प्रिमिटिव Data Types देख लिया। नॉन प्रिमिटिव Data Types क्या होते हैं, ये होते हैं हमारे डायनेमिक डेटा टाइप भी बोलते हैं इनको, और रेफरेंस डेटा टाइप भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये प्रिमिटिव डेटा टाइप से एज अ रेफरेंस लेते हैं, है ना। इनका, इनकी खुद की self value as a store नहीं होती, ये क्या होता है, as a reference kind of storage होता है इसका, है ना, एलोकेशन जो होता है, एंड ये हीप में एलोकेट होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला हम लोग देखते हैं नॉन प्रिमिटिव Data Types में सबसे पहला क्या है, ऑब्जेक्ट। JavaScript में ऑब्जेक्ट किस तरीके से लिखते हैं वो बता रहा हूं मैं आपको। लेट ओबीजे, हमें ऑब्जेक्ट डिफाइन करने के लिए क्या करना पड़ता है, सबसे पहले इस तरीके से करली ब्रेसेस लेने पड़ेंगे। Let obj equals to curly braces ली मैंने, है ना। अगर मुझे दो नेम देने हैं, एक वैल्यू मैं देता हूं, इसमें की वैल्यू पेयर के फॉर्म में डेटा स्टोर होता है, एक तरह से आप बोल सकते हैं। तो मान लो मैं नेम एज अ की लिया मैंने और उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, कोई भी किसी कोई भी नेम। तो मान लो मैं UnxtCoder as a name store कर देता हूं। सेम मान लो मैं इसका एक क्लास वैल्यू ले लेता हूं, है ना। आ-, आ-, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी वैल्यू स्टोर कर सकते हैं। मैं क्लास ले रहा हूं पी, ये तो दो स्ट्रिंग से हो गए, है ना। मान लो मुझे वैल्यू करके कुछ स्टोर करना है इंटीजर में, तो इस तरीके से मैं ले सकता हूँ। तो इस तरीके से आप ऑब्जेक्ट को डिक्लेयर करते हैं। मीन्स यहाँ पे आप की व वैल्यू पेयर के रूप में इंफॉर्मेशन स्टोर करते हैं, लाइक नेम का UnxtCoder हो गया, क्लास 21B वैल्यू 43। ओके, अगर मैं टाइप ऑफ ऑपरेटर का यूज करके इसका टाइप चेक करूँ तो मुझे क्या रिटर्न करेगा, क्या बताएगा ये डेटा टाइप कौन सा है, ऑब्जेक्ट। यहाँ देखिए जिसने ऑब्जेक्ट रिटर्न किया। इस तरीके से हम ऑब्जेक्ट को डिक्लेयर करते हैं। ऑब्जेक्ट के बारे में हम आगे आने वाले वीडियोस में डिटेल में देखेंगे। मैं जस्ट एक डेटा टाइप के बाद को समझाने के लिए आपको एक शॉर्ट में मैंने आपको बताया है यहाँ पे। ओके, नेक्स्ट क्या आता है हमारा, एरे। एरेज किस तरीके से डिक्लेयर करते हैं हम लोग ये देखते हैं। सॉरी, एरेज भी काइंड ऑफ एक ऑब्जेक्ट ही है, बस इसका लिखने का तरीका डिफरेंट है। मान लो मुझे एक एरे डिफाइन करना है, let A R R equals to, arrays हम लोग स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं इस तरीके से। मान लो मुझे मल्टीपल इंटीजर स्टोर करने हैं तो इस तरीके से मैं करूंगा। ये देखिए कॉमास के थ्रू हम लोग सेपरेट कर देते हैं इसको, है ना। और मैंने यहाँ इंटीजर स्टोर किया हुआ है और मैं इसका एक काम करता हूँ, टाइप ऑफ देख लेता हूँ, टाइप ऑफ ऑपरेटर का यूज करके कि ये क्या है, तो आपको दिखेगा, क्या दिखेगा, ऑब्जेक्ट। क्यों? Array is a kind of object, but इसका यूज केस अलग है, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पे एज ए स्ट्रिंग स्टोर करना चाहें तो स्ट्रिंग भी स्टोर कर सकते हैं। लाइक अभी मैंने इंटीजर स्टोर किया ना, यहाँ पे आप एज ए डबल कोट के बीच में कुछ भी वर्ड्स या टेक्स्ट लेके एज ए इंटीजर भी स्टोर कर सकते हैं। एंड अलग-अलग वैल्यूज भी साथ में स्टोर कर सकते हैं आप। लाइक मैंने नंबर्स कर लिए, फिर समथिंग का ये, जैसे अभी आप यहाँ पे कुछ पर्टिकुलर नंबर आ गया, स्ट्रिंग तो कर ही लिया था मैंने, है ना, नंबर आ गया, एंड डिफरेंट डेटा टाइप, इस तरीके से आप करके उसका कॉम्बिनेशन भी ले सकते हैं, है ना। और मैं इसको देखूं अगर तो ये भी मुझे ऑब्जेक्ट ही शो कर रहा है। तो ये हो गया हमारा एरे। देन हमारा क्या आता है, फंक्शन। JavaScript में फंक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मीन्स हमें कुछ बहुत सारे इस तरीके से मैनिपुलेशन करने होते हैं, कुछ एक क्या बोलना चाहिए, हमें एक लॉजिक हम लिखते हैं कि इस पर्टिकुलर फंक्शन के अंदर, तो इस तरीके से बहुत सारी अलग-अलग यूज केसेस में फंक्शन का यूज होता है। तो ये भी हमारा नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप है। इसको किस तरीके से हम लोग लिखते हैं, जैसे मैं एक एग्जांपल लिखूं, अलग-अलग तरीके से भी फंक्शन लिखते हैं। मैं एक तरीके का फंक्शन आपको बता रहा हूँ किस तरीके से लिखते हैं। मान लो मैं एक फंक्शन बनाता हूँ, function F U N fun one, है ना, और इसके साथ एक स्मॉल ब्रैकेट इस तरीके से हम लोग लिखते हैं और then curly braces open close हो जाते हैं। इसके अंदर जो भी बिजनेस लॉजिक हमें लिखना होता है हम वो बिजनेस लॉजिक डाल देते हैं, है ना। अभी तो ये एम्प्टी है। बिजनेस लॉजिक मीन्स लाइक इस तरीके से। फॉर एग्जांपल मैंने क्या किया, let a one equals to मैंने यहाँ टू स्टोर कर लिया। लेट एकदम सिली सा सिंपल सा कुछ बना के दिखा रहा हूँ मैं आपको, जस्ट चेक करने के लिए किस तरीके से लिखते हैं। थ्री है ना। और मैं बिजनेस लॉजिक यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ कि let C one C three equals to A one plus B two. इस तरीके से सिंपल सा बिजनेस लॉजिक मैंने इसके अंदर लिख दिया। इस तरीके से फंक्शन हम लोग डिक्लेयर करते हैं, डिफाइन करते हैं, है ना। और, अ, मैं अगर इसका टाइप ऑफ ऑपरेटर यूज करके चेक करूं तो क्या दिखाएगा मुझे, फंक्शन। इस तरीके से हम लोग फंक्शन लिखते हैं। इसको भी आगे आने वाले वीडियो में हम लोग डिटेल्स में देखेंगे। नेक्स्ट हमारा होता है डेट। डेट फंक्शन भी एक तरह का हमारा नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप है, है ना। इसका यूज करके हम लोग करंट डेट देखते हैं। तो लेट डेट इस तरीके से लिखते हैं इसको, लेट इक्वल्स टू न्यू इस तरीके से। ओके, अगर मुझे डेट शो करना है तो मुझे क्या करना होगा, यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग कर लेते हैं यहाँ पे इस तरीके से। अगर मैं सेव कर रहा हूँ तो ये देखिए मुझे करंट डेट दिखा रहा है टेंथ ऑफ मई 2022। ये सारा इस तरीके से हम लोग यूज करते हैं इस फंक्शन का। और अगर मैं इसका टाइप ऑफ ऑपरेटर का यूज करके देखूं इसका तो क्या दिखेगा मुझे, ऑब्जेक्ट, क्योंकि date is a kind of object. तो ये हो गया हमारा data types, primitive and non primitive. अगर कहीं पे भी अगर आपको डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर एक और वीडियो बना दूंगा डिटेल में। अगर मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो आप उसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।